नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने ये पाँच मिनट के टाइम फ्रेम के साथ Gold MCX का चार्ट लगाया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और अभी जो करंट लाइव मार्केट चल रहा है, इसे देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि आने वाले टाइम में कौन से वो प्राइस लेवल हैं जो हमारे लिए सपोर्ट और रेजिस्टेंस का काम कर सकते हैं और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू है, क्या हमें बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे Gold MCX का चार्ट। दोस्तों, जिस तरीके का सेशन हमने देखा, मार्केट में एक अपसाइड आई, फिर डाउन साइड, फिर अपसाइड, फिर डाउन साइड और फिर मार्केट में एक साइडवेज ट्रेंड को थोड़ा कंटिन्यू किया। उसके बाद इवनिंग सेशन पे मार्केट ने एक और कोशिश की ऊपर जाने की, पर वहाँ पर मार्केट सस्टेन नहीं किया। वहाँ से फिर मार्केट में सेलिंग और फिर इस तरीके का एक अपसाइड और फिर एक करेक्शन। आज मार्केट ओपन हुआ, मार्केट में हमने देखा एक गैप अप ओपनिंग के साथ इसने अपनी शुरुआत करी। प्राइसेस इनिशियली अपने आप को 45,000 के जस्ट नीचे सस्टेन करने की कोशिश कर रहे हैं। आने वाले टाइम में अब किस तरीके का हमारा व्यू नज़र आ रहा है पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को देखते हुए। देखिए, इस पूरे सेशन में बहुत क्लियर है कि आपके सामने आ, कोई ट्रेंड नज़र नहीं आ रहा है। मार्केट एक साइडवेज फ्लैट ट्रेंड बिल्कुल आगे की तरफ कंटिन्यू कर रहा है, कहीं भी कोई डायरेक्शन नहीं है, ना ऊपर ना नीचे। और ये बिल्कुल वैसे ही है जो हमने कल एक्सपेक्ट किया था कि बहुत बड़ी डाउन साइड या अपसाइड हम एक्सपेक्ट नहीं कर रहे हैं और नीचे से बाइंग आ सकती है, ऊपर से सेलिंग आ सकती है, बिल्कुल वैसा ही ट्रेंड कल रहा और अभी मार्केट ने इसी रेंज को होल्ड किया हुआ है। प्राइसेस आगे की तरफ मूव कर रहे हैं। तो यहाँ पर अगर पाँच मिनट पे ये चीज़ क्लियर नहीं हो रही तो थोड़ा सा हमें और आगे मूव करना चाहिए और बड़े टाइम फ्रेम पे हमें ये थोड़ा समझ में आने लगेगा कि क्या एक्सपेक्टेशन है चार्ट को देखते हुए। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे अगर हम चलें तो यहाँ पर चीज़ें और थोड़ी सी ज़्यादा क्लियर हो जाती हैं, जिसमें हमें एक चीज़ समझ में आ रही है, मार्केट पहले ऊपर गया फिर नीचे और उसके बाद ये रिकवरी दिखाई मार्केट ने। पर इसके बाद जिस तरीके का मार्केट ने एक ट्रेंड अभी होल्ड किया हुआ है वो है market sideways trend. Continuously market सिर्फ आगे की तरफ मूव कर रहा है, नीचे में और ऊपर में दोनों साइड इसे एक बैरियर मिल रहा है। गिरने से पहले, गिरते टाइम किस लेवल को हम ध्यान में रखें, बढ़ते टाइम हम किस लेवल को ध्यान में रखें, वो सारी चीज़ें भी हम डिस्कस करेंगे। तो ट्रेंड जो है वो आगे की तरफ मूव कर रहा है, कुछ भी इसमें बहुत स्पेसिफिक होकर ना चले कि मार्केट नीचे नीचे जाएगा या ऊपर ही ऊपर जाएगा। एक चीज़ ज़रूर है कि पीछे से अभी हमने जिस तरीके का ट्रेंड देखा है गोल्ड के चार्ट्स में, ये आ, हम एक बड़े टाइम फ्रेम पर भी एक साइडवेज ट्रेंड एक्सपेक्ट कर रहे हैं और छोटे टाइम फ्रेम पर तो अभी कल हमने एक्सपेक्ट किया था, आज मार्केट को थोड़ा सा अपनी मूवमेंट को एक्सपेंड होते हुए शायद देखा जा सकता है। और ऐसी एक्सपेक्टेशन काफ़ी ज़्यादा है कि प्राइसेस जो है वो इस छोटी रेंज को बड़ी रेंज में कन्वर्ट करेंगे। अब वो क्या रेंज हो सकती है और किस तरीके से हम ट्रेड ले सकते हैं वो थोड़ा सा हम देखेंगे। ये देखिए यहाँ पर जो सपोर्ट मिला था मार्केट को वो इसने अभी तक होल्ड किया हुआ है, ठीक है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक बार एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू हमें नज़र आ रहा है। एक घंटे के टाइम फ्रेम पे अगर हम देखें मार्केट ऊपर, फिर वहाँ से धीरे धीरे एक करेक्शन और उसके बाद से ये साइडवेज ट्रेंड। यहाँ पर अगर सबसे पहले बड़े टाइम फ्रेम में हम देखें तो ये एक रेंज है जिसे गोल्ड ने अभी होल्ड किया हुआ है और बिल्कुल कल से अभी तक का अगर हम ट्रेंड देखें तो मार्केट ने इस रेंज को होल्ड किया हुआ है। देखिए time frame to time frame depend करता है कि आप की जो होल्डिंग स्ट्रेटजी है वो आपने क्या ली हुई है। आप थोड़ा पोजिशनल होके चल रहे हैं, प्योरली इंट्राडे इंट्राडे कर रहे हैं, तो आपको किस तरीके से ट्रेड करना है और किस कंडीशन में आपको अपनी पोजीशन को होल्ड करना है। देखिए एक चीज़ ज़रूर है कि मार्केट में नीचे के लेवल पे एक रिकवरी नज़र आई है, वो रिकवरी वहाँ तक हो चुकी है कि अब मार्केट एक बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। ये जो रेंज है ना, पहली चीज़ के बड़े बॉक्स का भी एक अपर पार्ट है, ठीक है। दूसरी चीज़ कि इंट्राडे में भी इसमें ये रेजिस्टेंस हमने देखा है कि 45,000 के ऊपर के प्राइसेस मार्केट होल्ड नहीं कर पा रहा और वहाँ से बार बार एक करेक्शन हमें देखने को मिल रही है। ये तो सिर्फ वो चीज़ मैं बता रहा हूँ जो एक हम स्क्रीन को वॉच करके भी हम बता सकते हैं प्राइसेस को कि प्राइसेस 45,000 के ऊपर ज़्यादा देर सस्टेन नहीं कर रहे। मार्केट नीचे आ रहा है, नीचे में एक रेंज जो नज़र आ रही है वो 800 की नज़र आ रही है। 800 के नीचे मार्केट होल्ड नहीं कर पा रहा, 45,000 के ऊपर होल्ड नहीं कर पा रहा। ये दोनों प्राइस रेंज एक कंसोलिडेशन फेज को कंटिन्यू किए हुए है। तो ये तो सिर्फ उस रेंज की मैं बात कर रहा हूँ जो बहुत नैरो रेंज है और जिसमें मार्केट ने कल से कंटिन्यू किया हुआ है। एक बड़ी रेंज की अगर मैं बात कर लूँ तो ऊपर में 45,200 और नीचे में 44,200 ही समझ सकते हैं। 1000 पॉइंट की एक रेंज है जिसमें इसका कंसोलिडेशन पीरियड, कंसोलिडेशन की जो रेंज है वो कंटिन्यू रह सकती है आने वाले टाइम में। एक चीज़ और जिस पे अभी हमें ध्यान देना है, आज अगर किसी भी कारण से U S D I N R में एक तेज़ी अगर आ जाती है तो कहीं ना कहीं ये देखा जाएगा कि एक जो वीकनेस वाला लेवल है वो गोल्ड में MCX में ब्रेक होना वो मुश्किल हो सकता है। हालांकि सिल्वर में डाउन साइड कंटिन्यू रह सकती है, कल भी हमने मार्केट को नीचे आते हुए देखा, वो चीज़ कंटिन्यू रह सकती है, पर गोल्ड में U S D I N R के एक प्राइसेस के ऊपर आने की वजह से जो इसमें वीकनेस का लेवल है, मैं अभी आपको सारी चीज़ें डिटेल में थोड़ा और बताऊंगा, तो उस लेवल का ब्रेक होना थोड़ा सा ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा और आगे चलते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है।
यहाँ पर अगर हम देखें तो मार्केट में एक अपसाइड, फिर वहाँ से करेक्शन, धीरे धीरे मार्केट में प्राइसेस जो नीचे आते रहे और यहाँ पर इस रेंज में अभी मार्केट का ट्रेड चल रहा है। कोई भी मूवमेंट जिस तरीके की हम गोल्ड में देख रहे हैं उसमें कोई एक मेजर रिवर्सल, मेजर स्ट्रेंथ हमें नज़र नहीं आ रही है। प्राइसेस ने होल्ड ज़रूर किया हुआ है और कोई भी एक छोटी सी करेक्शन गोल्ड पे एक प्रेशर का दबाव भी ला सकती है, पर इसका इस पोजीशन पे, इस लेवल पे होल्ड करना यही एक साइन है कि कहीं ना कहीं मार्केट में या तो कुछ ऐसी चीज़ होने वाली है कि एकदम से प्राइस मूव करेंगे, क्योंकि बहुत छोटी रेंज में कल भी रेंज तो छोटी एक्सपेक्ट कर रहे थे पर इतनी छोटी रहेगी ये ये तो मुझे भी नहीं लग रहा था। तो आ, कहीं ना कहीं अननेसेसरीली आप कोई ट्रेड ना लें। एक प्राइस जिसकी हमने कल भी बात करी वो इसमें इसका लास्ट रेजिस्टेंस लेवल है। अभी हम सारे लेवल्स डिस्कस करेंगे। देखिए चार घंटे के टाइम फ्रेम पे बहुत क्लियर है, मार्केट नीचे गया और नीचे के प्राइसेस पे यहाँ से यहाँ तक अगर हम इस डाउन साइड को काउंट करें तो इस रेंज पे मार्केट ने होल्ड किया हुआ है। ये चार घंटे के टाइम फ्रेम को देखते हुए मार्केट ने बहुत नीचे के लेवल्स पे अपने आप को होल्ड किया हुआ है। प्राइसेस में कोई भी एक करेक्शन आना शुरू होता है तो एक फ्रेश लो लगता हुआ हमें नज़र आ जाएगा। ठीक है, तो बहुत ज़्यादा बुलिश तो छोड़ दीजिए, कोई स्ट्रेंथ भी हमें नज़र नहीं आ रही है। ठीक है, थोड़ा सा और आगे चलते हैं एक बार डेली चार्ट्स पे, वहाँ देखते हैं कि क्या व्यू नज़र आ रहा है। देखिए जो एक्सपेक्टेशन थी हमारी, मार्केट ने कंटिन्यूसली एक रेंज को होल्ड किया हुआ है जिसमें इसकी जो क्लोजिंग है वो कहीं ना कहीं ऐसा देखते हुए लग रहा है एट हंड्रेड या नाइन हंड्रेड के आसपास कहीं पर इसकी क्लोजिंग हो रही है पिछले पाँच छः दिनों से। ठीक है, उसी रेंज में मार्केट अपनी डेली की क्लोजिंग कर रहा है, थोड़ा सा ऊपर जाता है, करेक्शन आ जाती है, नीचे जाता है, बाइंग आ जाती है, तो इस तरीके का एक पैटर्न चल रहा है। और इसमें ट्रेंड तो हम देख ही रहे हैं कि ऊपर से फिर एक करेक्शन का फेज़ हमें काफ़ी टाइम से इसमें देखने को मिल रहा है और अभी फ़िलहाल इस रेंज को मार्केट होल्ड किए हुए है। जितना ज़्यादा टाइम लगेगा मार्केट को इस रेंज को होल्ड करने में, उतने ही ज़्यादा चांसेस ये बन जाएंगे कि मार्केट एक और फ्रेश स्ट्रॉन्ग डिप लेने के लिए मार्केट अपने आप को प्रिपेयर कर रहा है। हो सकता है कि इस हफ्ते मार्केट कोई मेजर करेक्शन ना दिखाए, अगर प्राइसेस बहुत अच्छे से ऊपर नहीं आ पाते तो नेक्स्ट वीक इस करेक्शन के एक्सटेंड होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएंगे। वेडनेसडे है, थर्सडे, फ्राइडे, तीन दिन की ट्रेडिंग इसने अगर किसी भी तरीके से इस रेंज में अगर होल्ड कर ली तो नेक्स्ट वीक एक करेक्शन के और ज़्यादा चांसेस बढ़ जाएंगे। मैं आपको बहुत ही अच्छे से ये चीज़ बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि कोई भी ट्रेंड अगर नीचे की तरफ आ रहा हो या फिर कुछ उल्टा समझ लें ऊपर की तरफ जा रहा हो और ऊपर के तरफ प्राइसेस ये होल्ड किए हुए, ये मैं बड़े टाइम फ्रेम पे बात कर रहा हूँ, छोटे टाइम फ्रेम पे छोटे टाइम फ्रेम पे थोड़ा इसका एक अलग बिहेवियर देखने को मिलता है। बड़े टाइम फ्रेम पे अगर मार्केट ने इस तरीके से होल्ड किया हुआ है तो धीरे धीरे कुछ टाइम बाद मार्केट उसी डायरेक्शन में अपने आप को एक्सटेंड करता है, ठीक है। तो उसके होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बन जाएंगे। देखते हैं, अभी तीन ट्रेडिंग सेशन है, अगर मार्केट ने अपने आप को 44 से 45 के बीच में ही होल्ड किए, मतलब प्राइसेस को होल्ड रखा, तो बहुत ज़्यादा चांसेस ये बन जाएंगे कि नेक्स्ट वीक इस करेक्शन को बहुत स्पीड से मार्केट नीचे की तरफ खींच सकता है, ठीक है। तो ये डेली चार्ट पे हमें इस तरीके का ट्रेंड दिख रहा है। थोड़ा वापस चलते हैं हम एक घंटे के टाइम फ्रेम पे। अब उन लेवल्स को हम डिस्कस करते हैं जो हमारे लिए आज इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। सबसे पहली चीज़ और काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल, सबसे इंपॉर्टेंट नहीं है पर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये लेवल है four four eight double zero. ये प्राइस अगर डाउन साइड में ब्रेक होता है तो मार्केट में एक करेक्शन के चांसेस बन जाएंगे, जिसमें डे का हाई आप स्टॉप लॉस के तरीके से लेके मार्केट में बने रह सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है फोर्टी फोर एट हंड्रेड। पर कहानी यही ख़त्म नहीं होती, इसके बाद जो लेवल है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसका ब्रेक होना, क्योंकि जब रेंज छोटी हो जाती है ना तो सपोर्ट लेवल भी बहुत पास पास में होने लग, होने लग जाते हैं, रेजिस्टेंस लेवल भी बहुत पास पास में होने लग जाते हैं। यहाँ के बाद जो नेक्स्ट लेवल है वो है forty four thousand six hundred. इसके नीचे प्राइसेस का होल्ड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फोर्टी फोर सिक्स हंड्रेड के नीचे अगर प्राइसेस होल्ड हो जाते हैं, ये प्राइस लगभग इससे थोड़ा सा नीचे, मैं यहाँ शायद ठीक जगह ड्रॉ कर रहा हूँ, इसके नीचे अगर प्राइसेस होल्ड हो जाते हैं तो मार्केट जो है वो बहुत कोशिश करेगा कि एक फ्रेश लो आपके सामने दिखा पाए। वो इसी हफ्ते आता है या नेक्स्ट हफ्ते आएगा वो कहना थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर रहेगा, पर फोर्टी फोर सिक्स हंड्रेड का ब्रेक होना मार्केट पे एक सेलिंग प्रेशर बिल्डअप करेगा, जिसकी वजह से प्राइसेस ऊपर तो बिल्कुल नहीं आ पाएंगे, प्लस नीचे जाने के लिए काफ़ी ज़्यादा कोशिश करेंगे। तो कहीं ना कहीं अगर आपकी कोई लॉन्ग पोजीशन है गोल्ड में तो आप अपना एट लास्ट फोर्टी फोर सिक्स हंड्रेड का एक स्टॉप लॉस बना के मार्केट में बने रह सकते हैं। अदरवाइज़ बाइंग के लिए भी देखिए अपसाइड एक्सपेक्टेशन नहीं है जब तक ऊपर में four five four one zero का प्राइस ब्रेक नहीं होता। ये प्राइस ब्रेक होगा तभी हम थोड़ा सा ये सोच पाएंगे कि मार्केट में अब बाइंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। वो भी तब समझ में आएगा कि उस टाइम का मोमेंटम देखते हुए, ऐसा नहीं कि एकदम से अब ये ब्रेक कर गया, क्योंकि जिस तरीके का एक ट्रेडिंग पैटर्न बन रहा है गोल्ड में, इसके ऊपर प्राइसेस का होल्ड करना वो थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर लग रहा है, क्योंकि ये प्राइस भी ऑलरेडी यहाँ करंट प्राइस से करीब साढ़े चार सौ पॉइंट ऊपर है, तो इतना ईजी नहीं रहेगा इसके लिए वहाँ पर जाना। और डॉलर टर्म्स में बात करें तो और ज़्यादा अपसाइड हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। 410 पॉइंट का मतलब लगभग लगभग पंद्रह डॉलर और यहाँ से ऊपर, तो वही प्राइस बैठेगा मेरे ख्याल से। वहाँ पर हम जिस प्राइस की बात कर रहे हैं वन सेवन फोर एट की, तो वन सेवन फोर एट के ऊपर अगर प्राइसेस अपने आप को होल्ड करते हैं तो उसमें एक तेज़ी हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो सेम यहाँ पर चांसेस बन जाएंगे कि मार्केट थोड़ा अपना स्ट्रेंथ दिखाने की कोशिश करेगा, ठीक है। पर जब तक ये प्राइस ब्रेक नहीं होता बहुत ज़्यादा बुलिश होना गलत रहेगा और लॉन्ग पोजीशन तब तक के लिए आप अवॉइड करें, क्योंकि यहाँ अगर आप लॉन्ग पोजीशन लेके भी बैठे हुए ना तो बहुत ज़्यादा अपसाइड अगर इस रेजिस्टेंस को मार्केट ने कंफर्म करा हुआ है तो आपके लिए बहुत ज़्यादा स्पेस नहीं है अभी ऊपर में। बार बार लगातार पहले कल का हाई मार्केट ब्रेक करता है नहीं करता, वो एक कंसर्न है। उसके बाद वीकली हाई ब्रेक करता है नहीं करता, इन दोनों हाइज को ब्रेक करना ही मार्केट के लिए सबसे पहले एक बड़ी चुनौती है। उसके बाद four five four one zero वो ब्रेक होना चाहिए। तो लगातार एक छोटे छोटे स्टेप पे रेजिस्टेंस लेवल है, जिसमें लास्ट रेजिस्टेंस लेवल मैं ये समझ रहा हूँ four five four one zero. अगर वीकली क्लोजिंग कोई भी इसके ऊपर हो जाती है तो हाँ, हम ज़रूर नेक्स्ट वीक के लिए गोल्ड को लॉन्ग पोजीशन में होल्ड कर सकते हैं, अदरवाइज अवॉइड कीजिए एनी लॉन्ग पोजीशन। तो दोस्तों ये था मेरा Gold MCX पे अभी का वीडियो। इसमें मैं एक बार एंड करने से पहले एक बार क्लियर कर देता हूँ कि क्या व्यू है। व्यू ये है, इंट्राडे में मार्केट अपने आप को थोड़ा सा और कोशिश कर सकता है ऊपर के प्राइसेस पे, मतलब जहां भी करंटली ट्रेड कर रहा है। यूएसडी आईएनआर को आप इग्नोर ना करें, अगर वहां पर कोई भी अपसाइड नहीं आ रही, अपसाइड मूवमेंट नहीं आ रही, तो गोल्ड के प्राइसेस में आज एक अच्छी करेक्शन देखी जा सकती है। ये पहली चीज़ है। दूसरी चीज़ कि अगर वहाँ पर कोई एक अच्छी बाइंग यूएसडी आईएनआर की मैं सिर्फ बात कर रहा हूँ, वहाँ पर अगर कोई एक अच्छी स्ट्रेंथ देखी जाती है, एक अपसाइड मूवमेंट देखी जाती है, तो गोल्ड के प्राइसेस का, जिसकी मैं बात कर रहा था अभी पीछे इस वीडियो में, तो फोर्टी फोर सिक्स हंड्रेड का ब्रेक होना और उसके नीचे होल्ड करना वो काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। और तो गोल्ड को ऑलरेडी एक सपोर्ट और ज़्यादा अच्छे से मिल जाएगा, मार्केट यहाँ से फिर से ऊपर की तरफ मूव करने के लिए रेडी हो सकता है। तो उस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान में रखें। तो ये था मेरा Gold MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।